Hello friends, welcome to my YouTube channel competition well. आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि IIT BHILAI ने भाई कुछ प्रोजेक्ट्स निकाले हैं, तो उन प्रोजेक्ट्स को हम कैसे ज्वाइन कर सकते हैं, उसकी eligibility क्या है, उसको हम कैसे कैसे उसका फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। और IIT BHILAI ने कुछ स्टाफ की भी भर्ती निकाली है, तो उसके लिए हम क्या करें वो भी बताएंगे, और उसकी last date क्या है वो भी बताएंगे, और कैसे हम उसको ज्वाइन कर सकते हैं वो भी बताएंगे। तो इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। हमारे चैनल competitionwell पर कंपटीशन लेवल की सभी तैयारी कराई जाती है और हमारे चैनल पर आईआईटी के प्रोफेसर भी समय-समय पर अपनी गाइडेंस देते रहते हैं और हमारे चैनल पर ऐसी जानकारी लगातार दी जाती है, इंटर्नशिप्स भी बताई जाती है कब और कहाँ निकाली जा रही हैं। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए बात करें IIT BHILAI की। तो देखिए पहला जो है एडवर्टीजमेंट वो 31 जुलाई को उसकी last date थी, वो तो निकल चुकी है। सेकंड एडवर्टीजमेंट देखिए, देखिए एडमिनिस्ट्रेटिव एंड टेक्निकल वैकेंसीज हैं जिसकी last date 20 अगस्त है। और थर्ड अगर हम देखें जिसकी last date कितनी है, 8 अगस्त। क्या है ये प्रोजेक्ट है advertisement for the requirement of a project staff at, at the level of junior research fellow J R F in C S I R funded. तो सबसे पहले हम इसको देखेंगे और देखिए इसका एप्लीकेशन फॉर्म है, आप यहाँ से फिलअप कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले इसको हम लोग देखेंगे, आ, ओपन होने के बाद फिर हम लोग इसको देखेंगे। तो देखिए ये निकला हुआ है भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान भिलाई का advertisement for requirement of a project staff at a level junior research fellowship C S I R funded. Title of the project ये दे रखा है भाई, इसको ध्यान से आप लोग पढ़ लीजिएगा। और convergent synthesis platform for the discovery of ये समथिंग दे रखा है। प्रिंसिपल इन्विजिलेट, अ, इन्वेस्टिगेटर हैं doctor Ganpati D, assistant professor, ये पूरी उनकी जानकारी दे रखी है भाई, डिपार्टमेंट ऑफ केमिस्ट्री के हैं। तो ये सारी जानकारी, उनका कॉन्टैक्ट नंबर और ये ईमेल आईडी और ये वेब पेज दे रखा है। अ, name of the position JRF की पोजीशन है। नंबर ऑफ पोजीशन कितनी है, एक है भाई। इसेंशियल क्वालिफिकेशन भाई ये बहुत ध्यान से देख लीजिएगा, MSc in chemistry from university या इंस्टीट्यूट से, ठीक है, equivalent degree with minimum 55, uh, aggregate score होना चाहिए और passing NET GATE exam with validity होना चाहिए। ठीक है भाई, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो, तो ये चीज़ें आप पढ़ लीजिएगा। आ, एज लिमिट है जो एट, आ, 28 ईयर्स, आ, दे रखी है, जैसे कि सी एस आई आर में होती है। सैलरी आपको कितनी दी जाएगी, 31,000 पर मंथ, ठीक है। और H R A if provided, uh, funded agency अगर प्रोवाइड की जाएगी तो दी जाएगी 31,000 आपको क्या दी जाएगी, सैलरी दी जाएगी। ड्यूरेशन क्या है देखिए, initial appointment will be for 1 year in subject extendable based on the availability of fund. और अब ठीक है, मतलब ये वो है एक साल तो किया जाएगा, एक्सटेंडेबल भी किया जा सकता है अकॉर्डिंग टू जैसा फंड होगा उस हिसाब से।
किया जा सकता है। How to apply, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इंटरेस्टेड कैंडिडेट जो है must be apply on the application form attested with this advertisement. ये इस तरीके से फॉर्म दिया ही हुआ है, अभी मैंने जहाँ से आपको बताया वहाँ से दिया, और short listed by the called for an interview via online board. ठीक है, ये इससे आप निकाल आ, भर सकते हैं, वहाँ से फॉर्म दे रखा है। और ये इनकी मेल आईडी है, अगर आपको कोई भी कन्फ्यूज़न हो तो इनको मेल करें, वो आपको बता देंगे। और ड्यू डेट ये सब आपको ऑलरेडी दे रखी है, टर्म एंड कंडीशन दे रखा है, सब आप पहले ध्यान से पढ़ लीजिएगा फिर अप्लाई करिएगा। चलिए हम वैकेंसीज़ की बात करें, वैकेंसीज़ देख लेते हैं जिनकी last date थी तो उसको भी देख लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। ठीक है, अब देखिए ये जो वैकेंसीज निकली है जिसकी last date 20 अगस्त है, उसको भी हम लोग देख लेते हैं। इसको ओपन कर लें तो देखिए वैकेंसीज दे रखी है, स्टार्ट डेट एप्लीकेशन ऑनलाइन तेईस जुलाई, last date कितनी है 20 अगस्त। ठीक है, ये देखिए मैं बाद में बताऊंगा इसमें क्या क्या मांगा गया है और नंबर ऑफ वैकेंसी भी बाद में बताऊंगा। सबसे पहले इसका एप्लीकेशन प्रोसेस आप देख लें, ये पूरा दे रखा है और इस यहाँ तक पहुँचते कैसे हैं ये भी मैं आपको बता दूंगा, आप वहाँ से भी आ, देख लीजिएगा। ये अप्लाई ऑनलाइन है, आप देखिए applicant has to be apply apply online using the link given below, वहाँ से आप कर सकते हैं, वहाँ से आपको एप्लीकेशन रेफरेंस आईडी मिल जाएगी। ठीक है, जनरेट जहाँ से आप कर लेते हैं स्टेप मेक अ फी पेमेंट, ये देखिए दे रखा है। यहाँ से एप्लीकेशन इंस्ट्रक्शन पर जाइएगा, मैं इसको ओपन कर दूँ, ये देखिए यहाँ से, यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, फिर वहाँ से आप फ़ी पेमेंट कर सकते हैं। ठीक है, सारी चीज़ें आपको दे रखी। अब चलिए बात करते हैं क्या क्या नंबर ऑफ वैकेंसीज़ कौन कौन सी हैं और क्या क्या उसमें है, सब चीज़ हम लोग यहाँ से चेक कर लेते हैं। मैं आपको ये भी बता दूंगा कहाँ से ये पहुँचा जाता है और कहाँ से आप देख सकते हैं, बस कुछ देर रुकिए। ठीक है, तो देखिए नंबर ऑफ पोस्ट रखी, रजिस्ट्रार, असिस्टेंट, ये सारी पोस्ट दे रखी है, कितनी पेमेंट होगी वो, number of vacancy, upper age limit, सारी चीज़ दे रखी है। ठीक है, इसको आप ध्यान से एक बार पढ़ लीजिएगा। ये रजिस्ट्रार के लिए क्या-क्या इसेंशियल उन्होंने मांगा है, ये सारी चीज़ें उन्होंने ऑलरेडी दे रखी है। जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होंगी ये सब दे रखा है। असिस्टेंट के लिए क्या है सब दे, जूनियर असिस्टेंट के लिए क्या दे रखा है। ठीक है, सारी चीज़ें आप बहुत ध्यान से देख लीजिएगा। ठीक है, सारी चीज़ें आपको दे रखी है, इनको बहुत ध्यान से आप पढ़ लीजिएगा। अब बात आती है कि हम लोग वहाँ पहुँचे कैसे, उस पेज पे पहुँचे कैसे, आप वहाँ ऐसे पहुँच जाइएगा, मैं आपको सिखा देता हूँ, आप वहाँ से देख लीजिएगा।
आती है कि हम लोग वहाँ पहुँचे कैसे, उस पेज पे पहुँचे कैसे, आप वहाँ ऐसे पहुँच जाइएगा, मैं आपको सिखा देता हूँ, आप वहाँ से देख लीजिएगा। आप सिंपल से गूगल में IIT Bhilai डाल दीजिएगा, IIT Bhilai open हो जाएगा।
आप सिंपल से गूगल पे IIT Bhilai डाल दीजिएगा, IIT Bhilai open हो जाएगा।
देखिए सेकंड नंबर पर स्टाफ रिक्वायरमेंट डाला दिख रहा है, तो इसको सिंपल सा आप क्लिक कर दीजिए और ये ओपन हो जाएगा।
देखिए सेकंड नंबर पर स्टाफ रिक्वायरमेंट डालना दिख रहा है, तो इसको सिंपल सा आप क्लिक कर दीजिए और ये ओपन हो जाएगा। ये देखिए ओपन हो गया, बस सिंपल।
ये देखिए ओपन हो गया, बस सिंपल।
अब इसके आगे मैंने आपको बताया है कैसे क्या करना है, यहाँ से आप ओपन कर लीजिएगा।
अब इसके आगे मैंने आपको बताया है कैसे क्या करना है, यहाँ से आप ओपन कर लीजिएगा।
सिंपल आप गूगल में IIT Bhilai डालिएगा, वहाँ से स्टाफ रिक्वायरमेंट पे जा करके आप देख लीजिएगा।
सिंपल आप गूगल में IIT Bhilai डालिएगा, वहाँ से स्टाफ रिक्वायरमेंट पे जाकर के आप देख लीजिएगा।
हमारे चैनल competitionwell पर कंपटीशन लेवल की सभी तैयारी कराई जाती है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको बहुत लोग भर सकते हैं। मैं आपको ये बता दूं, ये बहुत अच्छी जूनियर असिस्टेंट के जिसका बैचलर डिग्री भी है, ठीक है, वो 55% अगर है तो वो भी इस फॉर्म को फिलअप कर सकता है। ठीक है, तो बहुत, अ, अच्छी है ये, तो इसको ज़रूर देखिएगा और हो सके तो भरिएगा। हमारे चैनल competitionwell पर कंपटीशन लेवल की सभी तैयारी कराई जाती है और हर कंपटीशन के एक्सपर्ट को बुलाया जाता है उनके एडवाइस के लिए। सो प्लीज़ हमारे चैनल competitionwell को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you.